प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं और साथ में खुश होकर अभ्यास कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम हल करने वाले हैं हमारा हिंदी का कार्यपत्रक 51, जो कि आपको मिला है 20 दिसंबर 2021 को, और ये हमारा पाठ लखनवी अंदाज से संबंधित है, जिसके लेखक कौन है? यशपाल जी। आप यहाँ पर उनका चित्र भी देख सकते हैं। और याद कीजिए, पिछले सप्ताह के कार्यपत्रक में इस पाठ की शुरुआत हम कर चुके हैं और साथ में पाठ की शुरुआती पंक्तियों को हम पढ़ चुके हैं, लेखक के बारे में भी महत्वपूर्ण जानकारी हम प्राप्त कर चुके हैं। आगे उसी पाठ से संबंधित कुछ और पंक्तियां दी गई हैं, इनको हमें ध्यान से पढ़ना है और इन्हीं के आधार पर कुछ प्रश्न भी पूछे गए हैं। तो आइए देख लेते हैं इस कार्यपत्रक में कौन सी पंक्तियाँ दी गई हैं। प्यारे बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में हमने यशपाल जी की रचना लखनवी अंदाज का सामान्य परिचय तथा व्यंग विधा के बारे में जाना है। इसके साथ ही पाठ के प्रारंभिक भाग में नवाब साहब के ट्रेन में यात्रा के लिए चढ़ना और साथ में खीरे रखना के विषय में हमने जाना। हम उसके आगे के भाग का अध्ययन करें। आज हम उसके आगे के भाग का अध्ययन करेंगे और जानेंगे आगे की यात्रा में क्या हुआ। और मैं आशा करती हूँ आप पूरे पाठ को पहले ही अपने हिसाब से पढ़ चुके हैं ताकि पूरी कहानी आपको समझ में आ जाए और अच्छे से इन कार्यपत्रक को आप हल कर सकें। आगे पढ़ लेते हैं इन पंक्तियों को। नवाब साहब ने संगति के लिए उत्साह नहीं दिखाया। जैसे ही लेखक नवाब साहब के डिब्बे में चढ़ते हैं और देखते हैं कि नवाब साहब आ गए हैं, तो नवाब साहब उनको देख नहीं रहे हैं। कभी खिड़की से बाहर देखते हैं, कभी अपने खीरों की तरफ देखते। नवाब साहब ने संगति के लिए उत्साह नहीं दिखाया। संगति के लिए यानी कि साथ के लिए। जैसे ही लेखक नवाब साहब के डिब्बे में चढ़ते हैं तो नवाब साहब उनसे बात कर सकते थे, क्योंकि कोई नया यात्री आता है, अनजान यात्री आता है, तो हम अगर संगति के लिए या साथ के लिए बातचीत को आगे बढ़ा सकते हैं। लेकिन नवाब साहब ने ऐसा नहीं किया। हमने भी उनके साथ की बर्थ पर बैठकर आत्मसम्मान में आंखें चुरा ली, क्योंकि जब कोई व्यक्ति हमसे बातचीत नहीं करना चाहता या हमें अनदेखा करता है, हमसे नज़रें चुराता है, आंखें चुराता है, तो हमारा आत्मसम्मान भी आहत होता है। लेखक के साथ भी ऐसा ही हुआ। लेखक ने महसूस किया कि नवाब साहब उनसे बातचीत नहीं करना चाहते। लेखक भी अपनी बर्थ पर बैठकर आत्मसम्मान को बचाने के लिए आंखें चुराने लगे, यानी कि उनको नज़रअंदाज करने लगे। खाली बैठे कल्पना करते रहने की पुरानी आदत है। किसकी पुरानी आदत है? लेखक की, क्योंकि लेखक कल्पना करते हैं, अनेक बातों के बारे में सोचते हैं, खाली बैठे बैठे उनके दिमाग के घोड़े दौड़ते रहते हैं और अनेक रचनाओं के लिए उनको क्या हो जाता है, अनेक प्रकार के विचार उनके दिमाग में आते हैं। नवाब साहब की असुविधा और संकोच के कारण का अनुमान करने लगे और मन ही मन सोचने लगे कि नवाब साहब को मेरे आने से इतनी असुविधा या संकोच क्यों हो रहा है। संभव है नवाब साहब ने बिल्कुल अकेले यात्रा कर सकने के अनुमान में किफ़ायत के विचार से, किफ़ायत यानी कि कंजूस, यानी कि पैसे बचाने का विचार, सेकंड क्लास का टिकट खरीद लिया हो और अब गवारा नहीं हो कि शहर का कोई सफ़ेद पोश उन्हें मंझले दर्जे में सफ़र करता देखे, क्योंकि नवाब साहब अपने आप को बहुत ही अमीर मान रहे हैं और नवाब साहब यहाँ पर सामंतवादी समाज के प्रतीक हैं।
शोषक समाज के प्रतीक हैं, जो बहुत दिखावा करता है, अपनी मान और प्रतिष्ठा को झूठा दिखावा या झूठी शान के रूप में बनाए रखना चाहता। लेखक अपने मन ही मन में सोचते हैं कि शायद उन्होंने पैसे बचाने के लिए सेकंड क्लास का टिकट ले लिया हो, लेकिन उनका जो दर्जा है, उनका जो स्टैंडर्ड है वो फर्स्ट क्लास का है। और साथ में अब ये नहीं चाह रहे कि कोई दूसरा व्यक्ति उनको खीरा खाते हुए देखे, क्योंकि खीरा तो मामूली सी वस्तु होती है और नवाब साहब के जो शौक़ होते हैं, जो फरमाइशें आदतें होती हैं, वो तो बहुत ऊंची ऊंची होती हैं। तो यही सभी बातें लेखक के दिमाग में चल रही हैं। अकेले सफ़र का वक्त काटने के लिए ही खीरे खरीदे होंगे और अब किसी सफ़ेद पोश के सामने खीरा कैसे खाए। सफ़ेद पोश कौन होता है? सज्जन पुरुष आप कह सकते हैं। और सफ़ेद पोश यहाँ पर किसके लिए प्रयोग किया गया है? लेखक स्वयं के लिए प्रयोग कर रहे हैं। हम कनखियों से नवाब साहब की ओर देख रहे थे। कनखियों से देखना क्या होता है? तिरछी नज़रों से देखना, कानों के पीछे से नज़रें घुमाकर देखना। नवाब साहब कुछ देर गाड़ी की खिड़की से बाहर से देखकर स्थिति पर गौर करते रहे और नवाब साहब जैसा कि उत्साह नहीं दिखा रहे हैं, उनसे बातचीत करने में रुचि नहीं ले रहे हैं, तो वो खिड़की से बाहर देखकर स्थिति पर गौर करते रहे कि खीरे खाएं कि ना, कोई उनको देख रहा है कि नहीं देख रहा। ओह, नवाब साहब ने हमें संबोधित किया, आदाब अर्ज जनाब, खीरे का शौक फरमाइए। और गौर करने के बाद अचानक से नवाब साहब बोलते हैं, आदाब अर्ज करते हैं। तो जैसे हम हिंदी में नमस्कार करते हैं, नमस्ते करते हैं, तो वैसे ही जब हम किसी से बातचीत करना चाहते हैं, किसी का अभिवादन करना चाहते हैं, तो उर्दू में हम क्या बोलते हैं? आदाब अर्ज। नवाब साहब लेखक से बातचीत करते हुए कहते हैं, आदाब अर्ज जनाब, खीरे का शौक फरमाएंगे, यानी कि आप भी खीरा खाएंगे। नवाब साहब का सहसा भाव परिवर्तन अच्छा नहीं लगा। अचानक से उनके इस तरह के भाव परिवर्तित हो जाते हैं, क्योंकि पहले तो वो उत्साह नहीं दिखाते हैं बातचीत करने में और फिर अचानक से आदाब अर्ज करते हैं, खीरे का शौक फरमाने के लिए उनको आमंत्रित करते हैं, तो वो उनको अच्छा नहीं लगा। भांप लिया आप शराफत का गुमान बनाए रखने के लिए हमें भी मामूली लोगों की हरकत में लथेड़ लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर लेखक को समझ में आ गया कि वो उनकी इच्छा तो नहीं है उनसे बातचीत करने की, लेकिन अब वो खीरे उनके सामने रखे हुए हैं तो शराफत का गुमान बनाए रखने के लिए और एक शिष्टाचार का पालन करने के लिए उन्होंने क्या किया, लेखक को इस बातचीत में शामिल कर लिया। जवाब दिया, शुक्रिया किबला शौक। नवाब साहब लेखक को लथेड़ लेना चाहते हैं। लथेड़ लेना क्या होता है? ज़बरदस्ती शामिल करना। तो इस बात से लेखक को अच्छा नहीं लगता है और लेखक जवाब में कहते हैं, शुक्रिया किबला शौक फरमाएं। किबला क्या होता है? उर्दू का शब्द है और इसका अर्थ क्या होता है? आप। जब हम किसी को आप कहते हैं, सम्मान सूचक शब्द है, आप शौक फरमाएं, यानी कि आप ही खाइए, मैं नहीं खाना चाहता।
तो ये कुछ पंक्तियाँ यहाँ पर दी गई थी, बड़ी ही अच्छी पंक्तियाँ हैं और आप देख सकते हैं नवाब साहब कितना दिखावा करते हैं। तो नवाब साहब के माध्यम से सामंतवादी जो वर्ग है, जो शोषक वर्ग है समाज में, जो दिखावे की प्रवृत्ति में विश्वास करता है और जो शोषित वर्ग है, उसके माध्यम से यहाँ पर क्या किया गया है, व्यंग किया गया है। तो खीरे यहाँ पर मामूली सी वस्तु है और जो नवाब साहब हैं वो अपने आप को बहुत ही बड़ा मानते हैं। तो नवाब साहब और खीरे के माध्यम से यहाँ पर व्यंग किया गया है कि खीरा मामूली वर्ग का प्रतीक है, यानी कि शोषक वर्ग का प्रतीक है। लेखक यशपाल जी यहाँ पर नवाब साहब को सामंतवादी वर्ग का प्रतीक दिखाते हैं, शोषक वर्ग का प्रतीक दिखाते हैं और खीरे जैसी मामूली वस्तु को यहाँ पर शोषित वर्ग का प्रतीक दिखाते हैं। आइए देखते हैं यहाँ पर कौन कौन से प्रश्न पूछे गए हैं, क्योंकि पंक्तियाँ बड़ी ही आसान हैं, एक बार पढ़ने से आपको समझ में आ जाएगी। हाँ, यहाँ पर उर्दू के अनेक शब्द यहाँ पर दिए गए हैं, तो उर्दू के शब्दों के कुछ अर्थ आपको समझ में नहीं आ सकते हैं, तो उन्हीं के ऊपर विशेष रूप से आपको ध्यान दें। प्यारे बच्चों, उपर्युक्त गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्न में दिए गए विकल्प में से सही विकल्प का चुनाव कीजिए। तो यहाँ बहुवैकल्पिक प्रश्न दिए गए हैं, लेकिन सेमेस्टर टू की परीक्षा में बहुवैकल्पिक प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। सभी प्रश्नों के उत्तर आपको लिखित तौर पर देने हैं। नवाब साहब ने किस क्लास का टिकट खरीदा? बड़ा ही आसान है, कौन सी क्लास का टिकट खरीदा? सेकंड क्लास का टिकट खरीदते हैं वो। नवाब साहब से जुड़े खीरे का प्रसंग किस रेलवे स्टेशन का है? तो किस रेलवे स्टेशन का है? लखनऊ के रेलवे स्टेशन का है। खाली बैठे रहना और कल्पना में खोए रहना किसकी आदत थी? लेखक की आदत थी, क्योंकि लेखक खाली बैठे रहते थे, अपनी कल्पना लोक में विचरण करते रहते थे और नई नई रचनाओं के लिए अनेक विचारों के बारे में सोचते रहते थे। कनखियों से देखने का क्या अर्थ होता है? तिरछी नज़रों से देखना, कनखियों से देखना। तो ये कुल हमारे चार प्रश्न थे जो बहुवैकल्पिक थे और यहाँ पर कुछ लिखित तौर पर उत्तर देने वाले भी प्रश्न हैं, आप देख सकते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। लेखक कनखियों से देखकर क्या सोच रहे थे? लेखक कनखियों से देखकर क्या सोच रहे थे कि नवाब साहब अपने आप को बहुत बड़ा मान रहे हैं। हो सकता है नवाब साहब ने कंजूसी या किफ़ायत के तौर पर सेकंड क्लास का टिकट खरीद लिया हो, उनको लगा यहाँ पर उनको कोई नहीं देखेगा और इसीलिए खीरे जैसी मामूली वस्तु को खाने का शौक फरमा रहे हैं, क्योंकि सबके सामने वो खीरे जैसी मामूली वस्तु नहीं खाना चाहते, अपने दिखावे की प्रवृत्ति को बरकरार रखना चाहते हैं। तो इसी तरह के विचार लेखक के दिमाग में आते हैं और यहीं से संबंध करके आपको अपना उत्तर लिखना है। लेखक के अनुसार यहाँ खीरा किस वर्ग का प्रतीक है? तो खीरा यहाँ पर मामूली सी वस्तु है नवाब साहब के लिए, यानी कि शोषित वर्ग का प्रतीक है, मामूली वर्ग का प्रतीक है। आंखें चुराना मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। आंखें चुराना यानी कि नजरें बचाना या किसी को अनदेखा करना। नवाब साहब लेखक से पहले तो बातचीत करना नहीं चाहते, लेकिन बीच में वो औपचारिकता के तौर पर या ज़बरदस्ती उनको खीरा खाने के लिए आमंत्रित करते हैं, तो लेखक भी अपने आत्मसम्मान को बचाने के लिए आंखें चुराने लगते हैं, उनको अनदेखा करने लगते हैं। हालांकि लेखक का मन भी कर रहा है खीरे खाने का, क्योंकि खीरे को देखने के बाद और उसके ऊपर नमक, मिर्ची और मसाला डालने के बाद जब लेखक देखते हैं तो उनके मुँह में पानी आ जाता है, लेकिन आत्मसम्मान की रक्षा के लिए वो आंखें चुराने लगते हैं।
लेकिन लेखक अपने आत्मसम्मान की रक्षा के लिए आंखें चुराने लगते हैं, यानी कि वो खीरा खाने से मना कर देते हैं, हालांकि उनका मन तो ललचा रहा है। तो इसका एक वाक्य में प्रयोग करना है, मैं अपने दोस्त से मिलने गया लेकिन वो मुझे देखकर आंखें चुराने लगा। तो कई बार ऐसा होता है कि हम किसी को अपना दोस्त मान लेते हैं, लेकिन जब हम उनसे मिलने जाते हैं या पैसे मांगने जाते हैं, मदद मांगने जाते हैं, तो वो आंखें चुराने लगते हैं। आप अपना कोई भी वाक्य बना सकते हैं। आदाब अर्ज का संबोधन कब किया जाता है? जब हम किसी से बातचीत करने की शुरुआत करते हैं तो अभिवादन के तौर पर जैसे हम नमस्ते या नमस्कार करते हैं, वैसे ही उर्दू में क्या कहते हैं, आदाब अर्ज। तो ये अभिवादन होता है। किसी के सम्मान में जब हम बातचीत शुरू करते हैं तो हम आदाब अर्ज कहते हैं। नवाब साहब ने संगति के लिए उत्साह क्यों नहीं दिखाया? अनुमान लगाकर लिख। नवाब साहब स्वयं को बहुत बड़ा मानते हैं और उनको लगता है खीरे जैसी मामूली वस्तु को अगर मैं लेखक जैसे साधारण व्यक्ति के सामने खाता हूँ तो शायद मेरी शान शौकत में कमी आ जाएगी, मेरी मान प्रतिष्ठा को ठेस पहुँचेगी। तो यहाँ पर इसीलिए वो उत्साह नहीं दिखाते हैं क्योंकि वो एकांत में खाना चाहते थे, सबसे छिप कर खाना चाहते थे, किसी को दिखाना नहीं चाहते थे। लेकिन अचानक से लेखक का आना उनको अच्छा नहीं लगता क्योंकि उन्होंने ये आशा या उम्मीद नहीं रखी थी कि उनके डिब्बे में कोई आ भी सकता है। तो इसी कारण से वो उत्साह नहीं दिखाते हैं। लेकिन बाद में औपचारिकता के तौर पर ज़बरदस्ती उनसे आग्रह करते हैं कि वो भी खीरे का शौक फरमाइए, लेकिन लेखक भी अपने आत्मसम्मान की रक्षा के लिए मना कर देते हैं। तो ये बड़े ही आसान से कुछ प्रश्न थे और इनको आप हल कर लेंगे। यहाँ पर एक गतिविधि है, आप देख सकते हैं। कार्यपत्रक से उर्दू शब्द छांट कर लिखिए और उसका अर्थ पता लगाइए। तो उर्दू के अनेक शब्द आए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि इसमें अनेक उर्दू के शब्द हमने पढ़ते समय भी देखे थे। तो यहाँ पर अनेक प्रकार के शब्द हैं, आप इनको छांट सकते हैं और इनके अर्थ को आप क्या कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं। यहाँ पर आप अनेक शब्दों को देख सकते हैं जो कि उर्दू के हैं, जैसे कि किफ़ायत। किफ़ायत क्या होता है? कम खर्चा करना। सफ़ेद पोश क्या होता है? सज्जन पुरुष होता है। यहाँ पर आदाब अर्ज किसी के अभिवादन के लिए हम प्रयोग करते हैं। शोक फरमाइए, नवाब साहब, शराफत, गुमान, शुक्रिया, किबला, ये सभी क्या हैं? उर्दू के शब्द हैं और इनके अर्थ आप यहाँ पर लिख सकते हैं। आसान है, अभी हमने इन पंक्तियों को पढ़ा है। साथ में क्रियाकलाप यहाँ पर दिया गया है। अपने शिक्षक या शिक्षिका की सहायता से निबंध लेखन की शैली के प्रकार का पता लगाकर उनका नाम लिखिए तथा ये पाठ किस शैली में लिखा गया है उसका भी नाम लिखिए। तो ये पाठ किस शैली में लिखा गया है ये तो आप अच्छे से जानते हैं। व्यंग किया गया है यहाँ पर, तो व्यंग्यात्मक शैली में लिखा गया। अपने शिक्षक या शिक्षिका की सहायता से निबंध लेखन की शैली के प्रकार का पता लगाकर उनका नाम लिखिए और ये पाठ किस शैली में लिखा गया है उसका भी नाम लिखिए। तो इस पाठ को किस शैली में लिखा गया है ये आप अच्छे से जानते हैं क्योंकि यहाँ पर व्यंग किया गया है तो व्यंग्यात्मक शैली में लिखा गया है। और वैसे अगर हम बात करें निबंध लेखन की शैलियों की तो अनेक प्रकार की शैलियाँ होती हैं, जैसे वर्णनात्मक निबंध होते हैं जिसमें वर्णन किया जाता है, कई निबंध हमारे आत्मपरक होते हैं, कई निबंध हमारे विचारात्मक होते हैं, कई निबंध हमारे भावात्मक होते हैं, आगमन और निगमन शैली में भी निबंध लिखे जाते हैं। तो निबंध लेखन की अनेक प्रकार की शैलियाँ होती हैं।
इस तरीके से इस कार्यपत्रक को आप पूरा कर लेंगे, बड़ा ही आसान सा था। मिलते हैं अगले कार्यपत्रक में कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, खुश होकर अभ्यास करते रहिए। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।